हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? चलिए फिर देखते हैं बेलन का सेकंड पार्ट कि बेलन के अंदर आपने फॉर्मूले पढ़ चुके थे कि बेलन का वक्र पृष्ठ, बेलन का संपूर्ण पृष्ठ और बेलन का आयतन। आपने अब तक जो क्वेश्चंस किए हैं वो बेलन के वक्र पृष्ठ पर और संपूर्ण पृष्ठ पर किए थे। अब कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं कि जो बेलन के आयतन पर आधारित हैं और उसमें कुछ क्वेश्चन ऐसे भी आ सकते हैं जहां हम वक्र पृष्ठ या संपूर्ण पृष्ठ से भी रिलेटेड क्वेश्चन बताएंगे। चलिए अब क्वेश्चन ही देखते हैं डायरेक्ट, क्योंकि आयतन का सूत्र एक बार देख लीजिए आप। जो ठोस बेलन होता है आपका सॉलिड, इसका बताया था हमने पाई आर स्क्वायर एच, और जो खोखला बेलन होता है होलो सिलेंडर, क्योंकि मैंने बताया खोखले बेलन में दो त्रिज्याएं होती हैं, एक एक्सटर्नल और एक इंटरनल। तो pi capital R square minus small R square into H. तो बच्चों ध्यान रखना आपको कि फॉर्मूले याद होने चाहिए और फिर हमें केवल उनको वैल्यू को पुट करना है रेडियस और हाइट को, तो उससे हम Volume फाइंड करेंगे। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए एक लकड़ी के बेलनाकार पाइप का आंतरिक व्यास और बाह्य व्यास दो चीज दे रखी है और पाइप की लंबाई भी दे रखी है, इसका द्रव्यमान ज्ञात करना है। देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो पहले हम बाह्य व्यास की बात करेंगे। तो बाह्य व्यास हमें ज्ञात है, यानी बाहरी व्यास ज्ञात है, तो बाह्य त्रिज्या हम ज्ञात करेंगे। तो पाइप की जो बेलनाकार पाइप है, बेलनाकार पाइप की बाह्य त्रिज्या, ये बच्चा एक्सटर्नल है, इसे कैपिटल आर मान लेंगे हम, तो ये व्यास बटे दो हो जाएगी, अट्ठाईस बटे दो बराबर चौदह सेंटीमीटर। बेलनाकार पाइप की आंतरिक त्रिज्या, इसको बच्चों मानेंगे इंटरनल स्मॉल आर, तो ये चौबीस बटे दो बराबर बारह सेंटीमीटर। तो एक्सटर्नल 14 सेंटीमीटर, इंटरनल 12 सेंटीमीटर। जो पाइप की लंबाई है वो है 35 सेंटीमीटर। बेलनाकार पाइप की लंबाई 35 सेंटीमीटर। अब देखो ये पूछा कि इस पाइप का द्रव्यमान कितना होगा, जबकि एक घन सेंटीमीटर लकड़ी का द्रव्यमान है 0.6 ग्राम।
तो हमें बताना कि इस बेलनाकार पाइप में कितनी लकड़ी लगी हुई है। तो जब दो त्रिज्याएं मिल जाती हैं तो समझ लेना चाहिए कि पाइप जो है खोखला है। यहाँ खोखला नहीं कहा इसने। तो जब हमें आंतरिक और बाह्य त्रिज्याएं ज्ञात हो जाती हैं तो समझ लेना पाइप जो है खोखला है। अब जब खोखला पाइप होगा तो उसकी जो आउटर रेडियस है, इंटरनल रेडियस है, इन दोनों के अंतर यानी कि जो बीच का अंतर है वो उसकी मोटाई कहलाएगी और बाकी बीच का पार्ट जो है वो खाली होगा। तो पहले हम निकालते हैं कि खोखले बेलन का आयतन या पाइप में लगी लकड़ी का आयतन। बेलनाकार पाइप में लगी लकड़ी का आयतन। तो देखो बच्चों, इसमें जो बताया था formula pi capital R square H, ये तो एक्सटर्नल Volume हो गया, माइनस इंटरनल Volume हो गया। तो हमने बताया था pi capital R square minus small R square into H. इससे बच्चों थोड़ी कैलकुलेशन कम हो जाती है आपकी। कैपिटल आर 14 है तो 14 का स्क्वायर, ये 12 का स्क्वायर, और एच आपके पास है 35, 14 स्क्वायर और ये 12 का स्क्वायर। आप चाहे तो इसमें a plus B A minus B का फॉर्मूला यूज कर सकते हैं कि A square minus B square equal to A plus B and A minus B, या डायरेक्ट भी हम लिख सकते हैं 196 माइनस 144। जैसे आपको आसान लगे वैसा कर सकते हैं। तो बाईस बटे सात गुना छः में चार के दो और नौ में चार के पाँच गुना पैंतीस। तो बच्चों सात पंजे पैंतीस, तो आपके पास हो गया बाईस गुना बावन गुना पाँच। अब देखो बच्चों ये वर्ड है आयतन, Volume. Volume की यूनिट होती है क्यूबिक यानी घन, और मात्रक दिया है सेंटीमीटर में, तो घन सेंटीमीटर, तो उसकी गुना कर सकते हो आप बाईस गुना पाँच दूनी दस, पाँच पंजे पच्चीस छब्बीस, और ऐसे यहाँ करते हो बाईस जीरो जीरो, बाईस छक्का एक सौ बत्तीस, तेरह बाईस दूनी चवालीस और तेरह सत्तावन घन सेंटीमीटर। तो आप देखेंगे कि जो लकड़ी लगी उसका जो आयतन आया वो आया 5720। तो 5720 घन सेंटीमीटर है। अब ये क्या कह रहा है कि लकड़ी का द्रव्यमान दे रखा, देखिए कि एक घन सेंटीमीटर लकड़ी का द्रव्यमान 0.6 ग्राम है। तो पाइप का द्रव्यमान ज्ञात करना है, तो इसमें इसकी गुणा कर देंगे 0.6 से।
पाइप का द्रव्यमान बराबर 5720 गुना जीरो पॉइंट छः, ये बच्चों ग्राम में आ जाएगा। क्योंकि एक घन सेंटीमीटर बराबर जीरो पॉइंट छः ग्राम ये आपको दिया हुआ है। तो अब आप इसे गुना कर देंगे, छः जीरो जीरो छः दूनी बारह, हाथी लगा एक, छः सत्ते बयालीस, इकतालीस, चार, छः पंचे तीस, चार चौंतीस, एक पॉइंट यहाँ लगा हुआ तो ये हट जाएगा यहाँ से, तो तीन हज़ार चार सौ बत्तीस ग्राम। देखिए जब बहुत सारा ग्राम हो जाए, मात्रा हज़ार से ज़्यादा चली जाए, तो हम इसे एक हज़ार से भाग कर देंगे, किससे बदल जाएगा, किलोग्राम में। वेरी गुड। तो आप इसको three four three two divided by one thousand और ये हो जाएगा आपका किलोग्राम में तीन दशमलव चार तीन दो किलोग्राम। देखो बच्चों कितना इजी क्वेश्चन था, केवल आपको खोखले बेलन का आयतन निकालना था, क्योंकि त्रिज्याएं अलग-अलग थी और ऊंचाई सेम होती है, जो हमने पहले ही बता दिया था। और फिर इसकी हमें द्रव्यमान निकालना है, तो जो लिखा था कि एक घन सेंटीमीटर बराबर जीरो पॉइंट छः ग्राम, इससे हमने गुणा कर दी, आपका आंसर आ गया तीन हज़ार चार सौ बत्तीस ग्राम। क्योंकि ये यूनिट तो छोटी है लेकिन मात्रा अधिक है, तो हमने इसलिए एक हज़ार से भाग कर दिया और ये आ गया आपका किलोग्राम में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए यदि एक बेलन का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल ये दे रखा है 94.2 वर्ग सेंटीमीटर, ऊंचाई दे रखी है 5 सेंटीमीटर, तो आधा की त्रिज्या ज्ञात करनी है और बेलन का आयतन ज्ञात करना है, दो चीज बतानी है। और देखिए इसमें पाई की वैल्यू गिवन है 3.14, तो हम ये यूज करेंगे। बेलन का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल 94.2 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब देखो इसकी ऊंचाई भी दे रखी है, तो बेलन की ऊंचाई <clears throat> ये दे रखी है आपको 5 सेंटीमीटर। देखो इसका यूज ही करना है केवल, तो हमें बेलन का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल दिया बच्चों, तो फॉर्मूला था two pi R H, two pi R H, ये वैल्यू है ninety four point two, ninety four point two. Pi की वैल्यू रखेंगे हम 3.14। रेडियस देखो बच्चों कितनी है, ये हमें निकालनी है। देखो आर जो है हमें कैलकुलेट करना है, तो आर अननोन रहेगा, एच हमारे पास 5 है, तो जब हम इनकी गुना कर देंगे इधर, तो गुना होने पर 28, ये हो जाएगा छः पॉइंट दो आठ गुना पाँच गुना आर, अब पाँच से करते हैं, पाँच चालीस चार, पाँच दो दस चार चौदह एक, पाँच छः तीसरे एक इकतीस। तो बच्चों पॉइंट के बाद दो स्थान है तो एक दो गुना आर. अब आप आर फाइंड करेंगे 94.2 डिवाइडेड बाय 31.4। देखिए जब हम देखते हैं कि लास्ट में जीरो है और पॉइंट यूज हो चुका है तो इसकी वैल्यू नहीं होती, तो इसको हम रिमूव कर देंगे यहाँ से। तो आप इसे कैंसिल करेंगे 942 डिवाइड बाय 314, तो आप देखते हैं एग्जैक्टली थ्री टाइम्स कैंसिल हो जाएगा, तो आर इक्वल टू थ्री सेंटीमीटर। तो आपने कहा कि जो आर आ गया तो ये आधा की त्रिज्या आ गई तीन सेंटीमीटर। तो आपका जो पहला पार्ट था ये, इसका आंसर आ गया आर बराबर तीन सेंटीमीटर, यानी कि आधा की त्रिज्या बराबर तीन सेंटीमीटर। अब पूछा बेलन का आयतन, तो बच्चों ध्यान रखें आयतन दे रखा हो, पृष्ठ क्षेत्रफल दे रखा हो, संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल दे रखा हो, तो केवल हमें फॉर्मूला रखकर उस वैल्यू को इसके इक्वल रखना है। इसमें जो अननोन होगा तो फाइंड कर लेंगे। अब जब हमारे पास आर भी है और एच भी है तो अब निकालेंगे बेलन का आयतन। ये हो गया बच्चों pi r square h three point one four, R आपकी ये है थ्री का स्क्वायर और एच कितनी थी आपके पास पाँच, तो थ्री पॉइंट वन फोर, तीन का स्क्वायर हो गया नौ गुना पाँच, स्क्वायर ऑफ थ्री नाइन हो गया। तो पहले नौ की गुना कर लें, नौ चौक छत्तीस तीन, नौ एकम नौ तीन बारह एक, नौ तीन सत्ताईस एक अट्ठाईस, तो अट्ठाईस पॉइंट दो छः आ गया बच्चों। अब इसकी पाँच से गुना कर देंगे, पाँच संग तीस, हासिल है तीन, पाँच दून दस तीन तेरह, हासिल लगा एक, पाँच चालीस, एक इकतालीस चार, पाँच दून दस चार चौदह। तो क्योंकि आयतन है, आयतन आपका आएगा घन में और यूनिट के साथ में सेंटीमीटर, तो घन सेंटीमीटर। तो देखो बच्चों कितना सिंपल क्वेश्चन है, केवल आपको पार्श्व पृष्ठ क्षेत्रफल से इसके रखकर वैल्यू को, हमारे पास पाई की वैल्यू गिवन थी, एच गिवन थी, आर निकाल लिया। जब आर हमारे पास है, एच हमारे पास है, पाई की वैल्यू गिवन है, तो हमें बेलन का आयतन निकालना था, तो पाई आर स्क्वायर एच रखकर इसका क्वेश्चन को हमने सोल्व कर दिया। तो कितना सिंपल क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
देखिए, एक अस्पताल के एक रोगी को प्रतिदिन सात सेंटीमीटर व्यास वाले एक बेलनाकार कटोरे में, देखिए व्यास है सात सेंटीमीटर, तो बेलनाकार कटोरा बना दिया इस तरीके का, इसके अंदर सूप भर दिया उन्होंने, तो बेलनाकार कटोरे में सूप भर दिया जाता है। यदि कटोरा सूप से चार सेंटीमीटर ऊंचाई तक भरा जाता है तो अस्पताल में 250 रोगियों के लिए कितना सूप तैयार किया जाता है, यानी कि एक दिन में कितना सूप तैयार करना पड़ेगा यह बताना है। तो देखिए प्रतिदिन सात सेंटीमीटर व्यास वाले बेलनाकार कटोरे में, तो बेलनाकार कटोरे का व्यास, बेलनाकार कटोरे का व्यास बच्चों दिया सात सेंटीमीटर, कितना है सात सेंटीमीटर। तो बेलनाकार कटोरे की त्रिज्या, बेलनाकार कटोरे की त्रिज्या आर बराबर सात बटे दो, क्योंकि त्रिज्या होती है व्यास बटे दो, तो व्यास का हमने आधा कर दिया। अब लिखा है यदि यह कटोरा सूप से चार सेंटीमीटर ऊंचाई तक भरा जाता है, कटोरे में सूप की ऊंचाई एच बराबर चार सेंटीमीटर। तो ये पूछ रहा कि इस कटोरे में कितना सूप आएगा, तो एक कटोरे में सूप की मात्रा, देखिए जब बेलना का कटोरा है तो pi R square H, pi R square H, pi की वैल्यू बाईस बटे सात, अभी आपने आर निकाली सात बटे दो, स्क्वायर है दो बार लिख देना बच्चों, आर स्क्वायर यानी कि आर की वैल्यू को दो बार लिखना है, और ऊंचाई एच है फोर सेंटीमीटर, तो सात से सात कट गया आपका, दो दूनी चार और दो से दो काट देना, तो बाईस गुना सात बराबर एक सौ चौवन घन सेंटीमीटर। तो बच्चों एक कटोरे के अंदर जो सूप की मात्रा होगी वो एक सौ चौवन घन सेंटीमीटर होगी। अब ये क्या कह रहा है कि इस अस्पताल में 250 रोगियों के लिए प्रतिदिन कितना सूप तैयार किया जाता है।
प्रतिदिन तैयार किए गए सूप की मात्रा। देखो बच्चों, ये पूछा कितना सूप प्रतिदिन तैयार किया जाएगा, क्योंकि एक रोगी के लिए एक सौ चौवन घन सेंटीमीटर है और हमारे पास है 250 रोगी, यानी कि 250 पेशेंट हैं, उन सबको सूप के हमें बाउल देने हैं। तो अब उसमें कितना होगा, उसकी मात्रा निकालना है घन सेंटीमीटर। अब इसे घन सेंटीमीटर के लिए गुना कर देंगे, जीरो पच्चीस चौका सौ, हासिल दस, पच्चीस पंच एक सौ पच्चीस, दस एक सौ पैंतीस तेरह, पच्चीस पच्चीस तेरह अड़तीस। तो बच्चों आ गया अड़तीस हज़ार पाँच सौ घन सेंटीमीटर। तो ये आपका सिंपल सा आंसर था कि जो प्रतिदिन तैयार किया गया सूप है वो अड़तीस हज़ार पाँच सौ घन सेंटीमीटर है। आप अगर इसे लीटर में बदलें तो इसे एक हज़ार से भाग कर देंगे, या अड़तीस हज़ार पाँच सौ बटे एक हज़ार लीटर, तो एक दो तीन, तो ये आपका आ जाएगा अड़तीस पॉइंट पाँच लीटर। देखिए सिंपल क्वेश्चन था, केवल आपको इसका मात्रा निकालना था कि कितनी मात्रा है कटोरे के अंदर, तो वो उसका आयतन था पाई आर स्क्वायर एच, और 250 पेशेंट हैं तो उनके लिए कितनी मात्रा होगी, 250 से गुना कर दी, ये आ गया। और जब घन सेंटीमीटर लीटर में बदलना हो तो 1000 से भाग कर देंगे, तो आपकी जो मात्रा आई अड़तीस पॉइंट पाँच लीटर, ये आपका आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इसने कहा कि आकृति बनाई जाएगी, एक एक लैंप शेड का फ्रेम देख रहे हैं, आकृति नहीं है इसमें, कोई बात नहीं। इसे एक सजावटी कपड़े से ढका जाना है, इस फ्रेम के आधार का व्यास, तो जो लैंप शेड का फ्रेम है उसका व्यास दिया गया है, फ्रेम के आधार का व्यास 20 सेंटीमीटर, तो इसलिए फ्रेम के आधार की त्रिज्या, त्रिज्या जो आर होती है बेटा व्यास बटे दो होती है, तो 20 बटे दो बराबर 10 सेंटीमीटर। तो जो त्रिज्या वो 10 सेंटीमीटर आ गई आपकी। ऊंचाई 30 सेंटीमीटर है, फ्रेम की ऊंचाई बराबर 30 सेंटीमीटर। अब देखिए आगे क्या लिखता है कि फ्रेम के ऊपर और नीचे, फ्रेम के ऊपर और नीचे मोड़ने के लिए दोनों ओर ढाई सेंटीमीटर अतिरिक्त कपड़ा भी छोड़ा जाना है। मान लीजिए फ्रेम है तो हमें इसके ऊपर भी ढाई सेंटीमीटर कपड़ा छोड़ना है और नीचे भी छोड़ना है, तो हमें निकालनी पड़ेगी कपड़े की लंबाई। कपड़े की लंबाई ये बन जाएगी थर्टी तो थी ये फ्रेम की, प्लस ढाई सेंटीमीटर ऊपर ढाई सेंटीमीटर नीचे, तो प्लस टू पॉइंट फाइव ऊपर की और टू पॉइंट फाइव नीचे की, तो ये टोटल जाएगी थर्टी फाइव सेंटीमीटर। तो ज्ञात कीजिए कि लैंप शेड को ढकने के लिए कुल कितने कपड़े की आवश्यकता होगी। लैंप शेड को ढकने के लिए कुल कपड़ा, कुल कितना कपड़ा आवश्यक होगा वो बराबर हो जाएगा आपका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल के। वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल किसका होगा, क्योंकि फ्रेम कैसा है आपका, आधार का व्यास है, ऊंचाई है, तो बेलनाकार है, उसमें फ्रेम इसमें दिखाया नहीं उन्होंने, तो जो फ्रेम था वो आपका बेलनाकार है, तो बेलनाकार फ्रेम का हमें वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है। उसमें जो कपड़ा था उसकी लंबाई में जोड़ दी है तो पैंतीस होगी, तो क्या बन जाएगा टू पाई आर एच। क्योंकि लंबाई अगर तीस रखेंगे तो फ्रेम की है केवल, हमें पूछा कपड़ा कितना चाहिए तो कपड़े की लंबाई इसमें जोड़ देंगे जो एक्स्ट्रा कपड़ा था, ढाई मीटर, ढाई सेंटीमीटर ऊपर ढाई सेंटीमीटर नीचे, तो अब ये बन जाएगा टू पाई आर एच। तो टू पाई की वैल्यू बाईस बटे सात, आप आर देख रहे हैं दस सेंटीमीटर गुना दस, ऊंचाई आप देख रहे हैं पैंतीस सेंटीमीटर गुना पैंतीस, तो सात बजे पैंतीस, तो आप गुना कर सकते हैं बाईस दूनी चवालीस और दस पंजे पचास, पाँच चौक बीस, पाँच चौक बीस तो बाईस, बच्चों बाईस सौ वर्ग सेंटीमीटर।
जो लैम्प शेड है उसको कवर करने के लिए 2200 वर्ग सेंटीमीटर कपड़े की आवश्यकता होगी। तो सिंपल क्वेश्चन है बिल्कुल, देखिए केवल त्रिज्या व्यास बटे दो, ऊंचाई तीस थी किसकी, लैम्प शेड की, लेकिन हमें कपड़ा निकालना है तो कपड़े का जो एक्स्ट्रा था पार्ट 2.5 मीटर ऊपर 2.5 मीटर नीचे, तो टोटल लेंथ होगी 35। अब हम निकाल दें केवल वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल टू पाई आर एच और उसकी वैल्यू आ गई आपकी 2200 वर्ग सेंटीमीटर। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन और देख लेते हैं। एक बेलनाकार बर्तन के आधार की परिधि, देखिए अच्छे क्वेश्चंस में होती है भी। तो आधार की परिधि हमने बताया था, बेलन का आधार क्या होता है, जो पहले वीडियो बताया था बेलन का आधार, वेरी गुड व्रत। तो आधार की जो परिधि दी गई है यह है बच्चों 132 सेंटीमीटर। तो परिधि है टू पाई आर, आपने बताया वृत्त की परि-, वृत्त की परिधि यानी आधार की परिधि, क्योंकि आधार वृत्त है, तो two pi R equal to एक सौ बत्तीस और टू पाई की वैल्यू बाईस बटे सात गुना आर बराबर एक सौ बत्तीस और आर बराबर सात गुना एक सौ बत्तीस बटे दो गुना बाईस, दो गुना बाईस। देखिए जो यहाँ डिवाइड में था वो मल्टीप्लाई में चला गया, जो मल्टीप्लाई में आर के साथ वो अपॉन में आ गया। तो बाईस छक्का एक सौ बत्तीस होते हैं अगर आपको पहाड़े याद है, और टू थ्री या सिक्स होते हैं। तो R equal to seven into three, R equal to twenty one centimetre. तो आपने देखा कि ट्वेंटी वन सेंटीमीटर जब ये आ गई रेडियस आर, ऊंचाई दी गई आपको एच बराबर पच्चीस सेंटीमीटर, बेलनाकार बर्तन की ऊंचाई एच बराबर पच्चीस सेंटीमीटर। अब आपके पास त्रिज्या है और ऊंचाई है। अब क्या पूछ रहा है कि इस बर्तन में कितने लीटर पानी आ सकता है, इस बर्तन में कितने लीटर पानी आ सकता है। तो जब हमें आयतन निकालना पड़ा है, क्योंकि लिखा है कि एक हजार घन सेंटीमीटर, जब कोई बर्तन पूरा भरता है तो उसका आयतन निकालना पड़ेगा। तो बेलनाकार बर्तन का आयतन बेलनाकार बर्तन का आयतन। देखिए बच्चों, बेलनाकार बर्तन का जो आयतन निकालेंगे तो pi r square h, pi r square h. Pi की वैल्यू बाईस बटे सात। अभी आपने आर फाइंड किया है इक्कीस सेंटीमीटर, तो इक्कीस का स्क्वायर करेंगे, और एच है आपके पास पच्चीस सेंटीमीटर, तो देखो आपको बाईस बटे सात, इक्कीस का वर्ग है, इक्कीस को दो बार लिख देना और पच्चीस ये लिख देना, तो ये आपका होगा पाई आर स्क्वायर एच। सात या इक्कीस कट जाएगा, तो आपके पास बाईस की तो तीन से गुना कर दें और इक्कीस की गुना पच्चीस में कर दें, तो बाईस या छियासठ, और देखो पच्चीस कम पच्चीस हाथ से दो, पच्चीस दूनी पचास और दो बावन, तो पच्चीस की इक्कीस में कर दी पाँच सौ पच्चीस और बाईस या छियासठ। अब आप पाँच सौ पच्चीस की छियासठ में गुना कर लें केवल, छः पंजे तीस तीन, छः दूनी बारह तीन पंद्रह एक, छः पंजे तीस एक इकतीस। देखो six five thirty three carry, six five twelve three fifteen one carry, six five thirty thirty one. यहाँ क्रॉस लगा दें, zero five one three, zero five six four three, three four six five zero, three four six five zero घन सेंटीमीटर। देखो बच्चों, क्योंकि त्रिज्या भी सेंटीमीटर में है, ऊंचाई भी सेंटीमीटर में है, तो जो आयतन निकलेगा वो घन सेंटीमीटर में होगा। लेकिन पानी की मात्रा पूछ रहा है, तो अभी आपने इससे पहले क्वेश्चन में भी पढ़ा था, एक क्वेश्चन पहले, कि अगर हम घन सेंटीमीटर को मीटर में बदलें तो एक हज़ार से भाग करते हैं, चौंतीस छः सौ पचास बटे एक हज़ार लीटर। यहाँ मात्रा दे भी रखा है, एग्जाम में नहीं भी देते। देखिए लिखा कि एक हज़ार घन सेंटीमीटर बराबर एक लीटर। अगर आप इसको कह दें कि एक घन सेंटीमीटर, इसको चेंज कर दें कि एक घन सेंटीमीटर तो बराबर वन अपॉन थाउजेंड लीटर। तो इसी से बदल गया कि एक घन सेंटीमीटर यानी कि सेंटीमीटर की पावर तीन बराबर एक हज़ार नीचे पहुंच जाएगा तो लीटर। तो इसलिए हमने यहाँ डिवाइड कर दिया, तो एक हज़ार से भाग करने के बाद वन टू थ्री, एक दो तीन, तो three four point six five litre. ये टंकी के अंदर जो पानी की मात्रा होगी उसकी माप दी गई है।
ये था आपका three four six five zero upon one thousand, तो thirty four point six five litre ये आपका आंसर है। बच्चों आपने देखा कि जो बेलन के क्वेश्चन थे उन क्वेश्चन में बेलन का वक्र पृष्ठ यानी पार्श्व पृष्ठ क्षेत्रफल, संपूर्ण पृष्ठ और आयतन, इसमें हमने देखा कि खोखले बेलन भी था हमारे पास और ठोस बेलन भी था। तो हमने इस टाइप के जो क्वेश्चंस थे जितने भी संभव हो सकते थे आपको बताने का प्रयास किया है। ये वीडियो बच्चों आपको Vidya Prakashan Mandir Ltd की तरफ से दिए जा रहे हैं, आप इनका प्रैक्टिस करते हुए लाभ उठाएं, ऐसा आपसे उम्मीद भी करते हैं और पूर्ण विश्वास भी है कि आप इनकी प्रैक्टिस करेंगे। हैप्पी लर्निंग, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.